अब उनका ख्या उनके बारे में क्या बोले उनका कोई स्टैंडी नहीं है जो पुरानी बिल्डिंग थी उसमें दिल्ली फायर साथ इसका क्लेरेंस भी नहीं था एक जमाने में जब लेट मुलाइम सिंग आदब अपने उस बिल्डिंग में अपने पार्टी के आफिस में बढ़कर खाना खा रहे हैं तो उसका एक हिस्सा गिर गया था उनके उपका बड़ा कांट्रोवर्सी हुई थी अब उसको ताबूत क्यों कह रहे हैं वो वो किसी और मिझाल दे सकते थे ना और मिझाल दो उसमें भी आप इसके बोलते हैं तो उसको जोड़कर इस वो करेंगे ना जहां तक हमारा मामला है हम भारत में सबसे बड़ा गर कोई नेता था रहेगा वो बाबा सम बेट कर और इस देश में सबसे बड़ा सबसे पहला आतंगवादी कोई है तो ना थो राम गोट से इस देश में सबसे बड़ा टर्रिस्ट अफेंस हुआ आजादी क बाद तो गांदी की हत्या हुई है और गांदी की हत्या में किन किन लोगों का नाम आया था उनको सजा भी हुई और उसके बाद जिस्स कपूर कमिशन की रिपोर्ट में जो कांस्परेटर था उसका नाम भी आया है उसको कोई डिनाई नहीं कर सकता उसको देश को पढ़ना च तेंक यूए अभी हो रहा है तो यह पदान मंतरी का एक एक तरीखा है जो सिर्फ अपने आप को इंडिविजियल प्रोमोशन के लिए और यही बताना के बस वही कर सकते दूसरा किसी ने कियाने दूसरा कर पाएगा तो यह ठीक नहीं हुआ जो भी हुआ हाँ पारलिमेंट की नई बिल्लि देश विदेश की ताजा खबर पाने के लिए हमारे चैनल वी न्यूस को सब्सक्राइब करें वह बेल आइकान दबाना नभूरें